सोचा था विनीता से रात को इत्मीनान से बात करूंगी, पर वह तो बिस्तर पर पड़ते ही सो गई थी। दिन भर की थकान और तनाव अब उसके चेहरे से गायब थे और वह एक बच्ची की तरह मासूम लग रही थी। दीदी भी ज़्यादा देर तक जागने की आदी नहीं है, सुबह पाँच बजे से उठ जाती हैं, इसलिए रात दस बजते बजते उनकी आंखें झपकने लगती हैं। मैं लेकिन देर तक सो नहीं सकी। सोचने का रोग मुझ में कुछ ज़्यादा ही है। पापा की मृत्यु के बाद से ये बीमारी कुछ ज़्यादा ही हो गई है। आज भी मुझे पापा की मृत्यु के बाद का सारा घटनाक्रम याद आ रहा था। शाम को सब लोग रोज़ की तरह पापा की प्रतीक्षा कर रहे थे कि संदेशा आया पापा अस्पताल में हैं। हम सब लोग भागे भागे अस्पताल पहुँचे। तब तक सब समाप्त हो चुका था। लोगों ने बताया कि शायद दफ्तर में अचेत होते ही उनके प्राण निकल गए थे। अस्पताल ले जाना तो मात्र औपचारिकता थी। अगले दस बारह दिनों में घटनाक्रम इतनी तेज़ी से घूमता रहा कि सोचकर आश्चर्य होता है। एक व्यक्ति की मृत्यु कितने सारे प्रश्न चिन्ह खड़े कर गई थी। पापा की राख ठंडी भी नहीं हो पाई थी कि सबको घर परिवार की चिंता सताने लगी। चिंता की तो बात थी ही, आखिर तीन तीन लड़कियों की जिम्मेदारी का सवाल था। मम्मी को पेंशन तो मिलनी थी, पर उससे क्या होता। उन दिनों दीदी ही बस काम कर रही थी, वहाँ भी बहुत अच्छा वेतन नहीं था। सबसे बड़ा सहारा था अनुकंपा नियुक्ति का, और सबसे ज़्यादा ऊहापोह भी उसी को लेकर थी। माँ का तो प्रश्न ही नहीं था, कुल जमा आठवीं पास थी। बहुत होता प्यून की नौकरी मिल जाती, पर वह हम में से किसी को भी गवारा नहीं था। चाचा बोले, विनीता को लगवा देते हैं, उसके दबे हुए रंग के कारण शादी में वैसे ही बहुत अड़चन आ रही है। सरकारी नौकरी लग जाएगी तो लड़के वाले हाथों हाथ ले लेंगे। पर मामा जी को यह प्रस्ताव पसंद नहीं आया। बोले, सुनीता की समस्या तो हल हो जाएगी, पर हमारी बहन का क्या होगा? उसे तो इसी कमाई के सारी ज़िंदगी गुजारनी है। तो क्या लड़कियों को ज़िंदगी भर घर बैठा कर रखेंगे? मान लो अनीता को भी लगवा देते हैं तो तीन चार साल में उसकी भी शादी तो करनी ही है। एक प्रावधान होता है, फूफा जी बोले, लड़की अगर शादी कर भी ले तो भी आधी तनख्वाह वह अपने मैके वालों को देने के लिए बाध्य होती है। अरे लाख कानून हो, पर ब्याही लड़की का पैसा कौन लेगा, बताइए तो। मौसी ने तुनक कर कहा। तो ऐसा करते हैं, विनीता को लगवा देते हैं, कम से कम आठ दस साल तो चिंता नहीं रहेगी, बाद में देखा जाएगा। अब तक मैं मूक दर्शक की भांति सारा तमाशा देख रही थी, अब मुझसे चुप नहीं रह गया। मामा जी, ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? उसकी कोई उम्र है नौकरी करने की? बच्ची है अभी तो, कोई दूध मुही बच्ची तो नहीं है, अठारह पार तो कर चुकी होगी। तो क्या हुआ, इस समय वह पीएमटी की तैयारी कर रही है। पापा का कितना मन था कि कम से कम उनका एक बच्चा डॉक्टर बने। हम दोनों आर्ट्स वाली थी, इसी पर सारी आशाएं थी। कम से कम पापा का सपना तो पूरा होने दीजिए।
सपना पूरा ही करना था तो बने रहते, खुद तो चले गए और मेरी जान को ये तीन तीन बलाएं छोड़ गए। माँ रोने लगी। वातावरण फिर शोकमग्न हो गया। जी जी ठीक कह रही है, वैसे तीन तीन लड़कियों की जिम्मेदारी कम नहीं होती। तो इस पर डॉक्टरी पढ़ाना क्या कोई हंसी खेल है? इतना खर्च कौन उठाएगा? हम लोग उठा लेंगे। दीदी तो जॉब कर ही रही है, मैं भी नौकरी कर सकती हूँ। आप पापा के स्थान पर मुझे लगवा दीजिए। और कल को शादी करके चली जाओगी तब? तब क्या हम तुम्हारे दरवाजे आकर भीख मांगेंगे? मेडिकल की पढ़ाई कोई साल दो साल की तो नहीं होती, पूरे पाँच साल लगते हैं। और देखो उसके भाग्य में अगर डॉक्टर बनना होता तो जीजा जी ऐसे समय क्यों चले जाते, या वही पिछले साल निकल जाती, इस साल ड्रॉप न लेना पड़ता। चाचा बोले। मुझे बड़ा ताव आया। कहा, चाचा जी पीएमटी इतनी आसान नहीं है, बहुत ही जहीन या भाग्यशाली होते होंगे जो पहली बार में निकल जाते हैं। अधिकांश लोग तो दो दो तीन तीन कोशिशें करते ही हैं। वैसे यह अच्छा ही हुआ जो वह पिछले साल रह गई, नहीं तो झक मारकर कोर्स तो पूरा करवाना ही पड़ता। चाचा ऐसे बोल रहे थे जैसे फीस उन्हें ही भरनी थी। मामा जी आप लोग चाहो तो मुझसे लिखवा लो, विनी की पढ़ाई पूरी होने तक मैं शादी नहीं करूँगी, फिर तो ठीक है। और कर भी लोगी तो क्या हम तुम पर दावा ठोक देंगे? फूफा जी बोले। अनीता तुम तो पीएचडी कर रही हो, तुम्हें तो किसी भी कॉलेज में तुरंत जॉब मिल जाएगा। यहाँ क्लर्की में अपनी डिग्री क्यों बर्बाद करती हो? यह नौकरी विनीता को करने दो, उसकी ज़िंदगी बन जाएगी। अरे बीए एमए घूमते रहते हैं और उन्हें सरकारी नौकरी नहीं मिलती। तुम तो समझ लो कि विनीता बड़ी भाग्यवान है जो बैठे बैठाए सरकारी नौकरी मिल रही है, नहीं तो आजकल हायर सेकेंडरी को पूछता कौन है। अजीब शख्स है, बाप की मौत को भाग्यशाली बता रहा है। मन हुआ कह दूं भगवान ऐसा भाग्य आपके बच्चों को भी दे, पर चुप कर गई। मैंने और दीदी ने बहुत जोर लगाया पर हमारी एक न चली। माँ को तो सारे रिश्तेदारों ने ऐसा घेर रखा था कि वे हमारे हिस्से आती ही नहीं थी। पिता तो चले ही गए थे, माँ भी हमसे दूर हो गई थी। वे हमारे किसी सुझाव, किसी प्रस्ताव को सुनने को ही तैयार नहीं थी। विनीता को जब यह निर्णय सुनाया गया तो उसने रो रो कर घर भर दिया और हम लोग असहाय होकर देखते रहे। उसने खाना पीना छोड़ दिया पर कोई नहीं पसीजा। एक तरह से हाथ पकड़कर ही उससे एप्लीकेशन लिखवा ली गई। हम दोनों से भी लिखवा लिया गया कि हमें कोई ऐतराज़ नहीं है, हम अपना हक स्वेच्छा से छोड़ रही हैं। माँ का तो प्रश्न ही नहीं था, उनके भाई उनसे जहाँ चाहे दस्तखत करवा सकते थे। इसके बाद पीएमटी की परीक्षा आई और चली गई। सूजी हुई आंखें लिए विनीता घर में कैद होकर बैठी रही। उसने सहेलियों से मिलना जुलना छोड़ दिया था। उसका हंसना बोलना बंद हो गया था। पूरे चार महीने लगे तब जाकर उसका ऑर्डर आया। पहले दिन मामा जी दफ्तर तक पहुंचाने गए थे। मैं उसके लिए मिठाई लेकर आई। दीदी नया पर्स, छाता, टिफ़िन बॉक्स लेकर आई। मैंने अपने दो अच्छे सूट उसे निकाल कर दिए। बड़ी बहन के नाते हम यह सब कर रहे थे, पर मन में एक अपराध भाव तो था ही। सुबह घर से छुई मुई सी रोनी सूरत वाली विनीता ऑफिस गई थी, पर शाम को लौटी तो बदली हुई थी।
और फिर बदलती ही चली गई। सुबह की चाय हम लोग अक्सर गैलरी में ही लेते हैं। हम लोग मतलब मैं और दीदी। माँ तो उस समय सोई ही रहती है। मूड हुआ तो विनीता हमारे साथ बैठ जाती थी, पर अमूमन वह उतनी सुबह बिस्तर छोड़ना पसंद नहीं करती थी। घर में वही एक खुली जगह है, इसलिए मैंने वहाँ दस बीस गमले रख लिए हैं। उनकी साज संभाल का भी वही समय होता है। उसके बाद तो पूरा दिन भाग दौड़ में ही बीत जाता है। चाय पीकर रोज़ की तरह दीदी अखबार देखने लगी थी। मैं मनी प्लांट के पत्तों को गीले कपड़ों से पोंछ रही थी। तभी विनीता की महीन सी आवाज़ आई, दीदी, चाय है? बिल्कुल है, जा जल्दी से कप ले आ। उसके भीतर जाते ही दीदी फुसफुसा कर बोली, लगता है महारानी का दिमाग आज ठिकाने पर है। मैं कुछ नहीं बोली, चुपचाप अपना काम करती रही। विनीता भी तब तक कप लेकर लौट आई थी। चाय की चुस्कियाँ लेते हुए उसने कहा, अनु दीदी, आप कभी कोहिमा गई हैं? वहाँ के मनी प्लांट्स देखिए। You can't imagine such a big size. बातों का सूत्र पकड़कर मैंने पूछ लिया, कल कोहिमा गई थी? उसकी स्वीकारोक्ति के साथ ही दीदी शुरू हो गई थी। किसके साथ गई थी? पराग के साथ, पराग शुक्ला। तुम्हारे दफ्तर में है? नहीं, शुक्ला अंकल का लड़का है। वो एक बार मुझे घर छोड़ने नहीं आए थे, उन्हीं शुक्ला जी का बेटा है। अच्छा, वो कॉन्ट्रैक्टर साहब, क्या बेटा भी उसके साथ ठेकेदारी करता है? नहीं, वो तो मंडी दीप में किसी फैक्ट्री में है, इंजीनियर है, डिप्लोमा है। तुम्हारी पहचान कैसे हुई? अंकल के साथ वह भी कभी कभी ऑफिस आ जाता है। कल लंच पर अंकल भी साथ थे। कमाल करती हो दीदी, अब मुझे टोकना ही पड़ा। कल अगर शुक्ला जी साथ में होते तो क्या फूफा जी भागे भागे रिपोर्ट करने आते? फूफा जी तो बेहद घटिया इंसान है, छोटी ने मुंह बचका कर कहा। जैसे खुद हैं वैसा ही दूसरों को समझते हैं। पराग बेचारा इतना शरीफ लड़का है, इतना मॉडेस्ट है और इतना हेल्पफुल है। सो तो होगा ही, ऐसे वैसे को तो तुम भी मुंह नहीं लगाओगे, मैं जानती हूँ। मैंने छोटी का मन खुश करने के लिए कहा, पर दीदी जुटी हुई थी। फिर भी छोटी, थोड़ा संभल कर ही चला करो, ज़माना बड़ा ख़राब है। पराग लड़का अच्छा होगा, पर क्या कह सकते हैं। तुम लोगों के बीच ऐसी वैसी कोई बात तो नहीं है ना, सिर्फ फ्रेंडशिप ही है ना? ऐसी वैसी बात का क्या मतलब है दीदी? छोटी एकदम भड़क गई। साफ साफ पूछो न कि मेरा उससे कोई अफेयर तो नहीं है। एक बात मैं साफ साफ कह देना चाहती हूँ कि मैं अपने को उस दफ्तर में दफन नहीं होने दूँगी। मुझे बेहतर ज़िंदगी की तलाश है, एक मजबूत सहारे की तलाश है। अगर मेरे भाग्य से मुझे कोई अच्छा साथ मिलता है तो मैं उसे अवश्य स्वीकार करूँगी। ऐसा सुनहरा मौका हाथ से जाने नहीं दूँगी। तो क्या तू शादी करने की सोच रही है? दीदी चकित थी। सोचना तो पड़ेगा दीदी, किसके भरोसे बैठी रहूँ बताओ। पापा के रहते तुम लोगों का कुछ नहीं हो पाया, अब माँ के बस का तो यह काम है नहीं, तो मैं क्या करूँ? तुम्हारे लिए रुकी रहूँ? तब तक तो मैं बूढ़ी ही हो जाऊँगी दीदी।
बहुत अच्छे मूड में हमारा चायपान शुरू हुआ था, पर ख़त्म होते होते सबके मन खट्टे हो गए। खासकर उसकी यह बात तो बहुत ही बुरी लगी कि तुम लोगों का इंतज़ार करते करते मैं बूढ़ी हो जाऊंगी। यह बात भी सच थी कि दीदी तीस पार कर चुकी थी और मैं छब्बीस को छू रही थी। छोटी ने पिछले महीने बाईस पूरे किए थे। यूँ शादी के लायक तो थी, पर ऐसा भी नहीं था कि शादी की उम्र ही निकली जा रही हो। पर शायद हम दोनों की बढ़ती उम्र को देखकर वह अधीर हो उठी थी। यह बात नहीं कि पापा ने दीदी के लिए कोई कोशिश नहीं की, बहुत हाथ पैर मारे, पर बात बनी ही नहीं। दीदी एकदम पापा पर गई है, रंग काफ़ी दबा हुआ है, इसलिए हर बार बात वहीं पर आकर अटक जाती थी। कुछ लोग तो ऐसे उस्ताद थे कि दीदी को देखने आते तो मुझे मांग बैठते। मैं भी कोई स्वरूप सुंदरी नहीं हूँ, पर रंग जरा खुला हुआ है। फिर हिंदुस्तानी आदमी तो रंग पर ही मरता है। उन दिनों बहुतों ने सलाह दी कि जिसकी लग रही है उसी की कर दो, एक जिम्मेदारी कम हो जाएगी, पर पापा तैयार नहीं हुए। फिर उस तरह के संबंध के लिए मेरा मन भी कभी गवाही नहीं देता। यह तो एक तरह से बहन का हक छीनना ही हुआ ने। विनीता को हम लोगों ने कभी उस दृष्टि से देखा ही नहीं। वह तो हमेशा से हम सबका खिलौना रही है, पर अब लगता है कि वह हम तीनों में सुंदर है, एकदम माँ पर गई है। माँ का रूप रंग तो उसे मिला ही है, स्वभाव भी वही है, वैसी ही मूडी, जिद्दी, चिड़चिड़ी और आत्मकेंद्रित। उसकी ये विशेषताएं अभी अभी नजर आने लगी थी। चार पाँच दिन बाद चिंटू मामा बड़ी विजयी मुद्रा में घर में दाखिल हुए। जिज्जी, सब पता कर लिया है। क्या पता कर लिया? उस लड़के के बारे में। कोई शुक्ला कॉन्ट्रैक्टर है, उनका लड़का है। इसमें तुमने कौन सा तीर मार लिया मामा? मैंने कहा। यह सब तो छोटी ने उसी दिन बता दिया था। मुझे तो नहीं बताया, माँ ने कहा। तुम्हें सुनने की फुर्सत भी थी, पूछने का भी एक तरीका होता है। उसने तो कुछ भी नहीं छुपाया। यह भी बता दिया था कि लड़का डिप्लोमा होल्डर है, मंडीदीप में किसी फैक्ट्री में काम करता है। सब बता दिया था। उसके पीछे जासूस लगाने की तो कोई ज़रूरत नहीं थी। ज़रूरत थी, बिल्कुल थी, मामा ने जोर देकर कहा। बिना जांच पड़ताल किए यह कैसे पता चलता कि दोनों रोज़ खाना साथ खाते हैं? लड़का रोज़ उसे दफ्तर से घर तक छोड़ जाता है। बड़ी होशियार बनती हो, दोनों को आज तक पकड़ पाई हो? यह खबर मेरे लिए नहीं थी। मैं थोड़ा चौंकी तो ज़रूर, पर मामा को पता नहीं चलने दिया। हालचाल सुनकर माँ की त्योरियाँ चढ़ी जा रही थी। उसे लक्ष्य कर मैंने कहा, यह तो बहुत ही अच्छा हुआ है ना मामा, बिना जूते चप्पल चटकाए हमें ब्राह्मण का कमाता खाता लड़का मिल गया। कम से कम माँ की एक चिंता तो दूर हुई, नहीं तो कहाँ कहाँ हलकान होती फिरती। ब्राह्मण को लेकर खुश हो रही हो, वह बड़ा घाघ पंडित है, पूरा बनिया है, जानबूझकर बेटे को ढील दे रहा है, सोच समझकर ऑफिस की लड़की को फांसा है कि ऑफिस की सारी खबरें मिलती रहें, टेंडर आदि में सुविधा रहे। फिर लड़का प्राइवेट नौकरी में है, हाथ में एक सरकारी नौकरी तो आजकल बहुत ज़रूरी है, कम से कम क्वार्टर की सुविधा तो मिल ही जाती है। बूढ़ा बड़ा करामाती है, खूब उल्लू सीधा किया है उसने।
और हम क्या कर रहे हैं मामा? मैंने चिढ़कर कहा। वे तो खैर पराए हैं, हम भी तो अपना स्वार्थ साध रहे हैं। नहीं तो फूल सी बच्ची की पढ़ाई छुड़वाकर उसे नौकरी में झोंकने की क्या ज़रूरत थी? अब अगर उसने अपना भविष्य सुरक्षित करने का रास्ता खोज लिया है तो इतनी हाय तौबा क्यों मच रही है? कल को ये क्वार्टर छोड़ना पड़ेगा न तो ये बड़ी बड़ी बातें भूल जाओगी। जिनके पास सरकारी मकान नहीं होते मामा, वे लोग क्या सड़क पर रहते हैं? और हमारे सर पर छत बरकरार रहे इसके लिए छोटी क्या ज़िंदगी भर कंवारी बैठी रहेगी? माँ एकदम आपे से बाहर हो गई। शादी के लिए ऐसी मरी जा रही है कि यह भी होश नहीं रहा कि दोनों बड़ी बहनें अभी घर में बैठी हैं। माँ, यह अन्याय तो मत कीजिए। दीदी ने इतनी देर बाद मुँह खोला। हम लोगों के इंतज़ार में तो बेचारी बूढ़ी हो जाएगी। जाहिर था विनीता की उस दिन वाली टिप्पणी दीदी भूली नहीं थी। मेरे जीते जी यह कभी नहीं होगा। आज आने दो, अच्छी खबर लेती हूँ। बहुत पर निकल आए हैं। माँ, फालतू का हंगामा करने की ज़रूरत नहीं है, मैंने थोड़े कड़े शब्दों में कहा। अभी शादी की बात उसने तो नहीं उठाई न, फिर ये चिल्लम पो क्यों? और मामा, तुम्हें क्या दफ्तर में कोई काम नहीं जो माँ की फालतू बातों में सिर खपाते हो? उनकी तो आदत ही है, न खुद चैन से रहती है न किसी को रहने देती है।